जय हिंद साथियों, welcome to self study classes Vishwamit Jain YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम पर्यावरण से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में पढ़ने वाले हैं। शाम को साढ़े छः बजे रोज आपकी क्लास होती है पर्यावरण की, ठीक है। अब आपको इंस्टाग्राम से जुड़ना है दोस्तों, अगर आपको कोई डाउट लगता है तो आप इंस्टाग्राम में पूछ सकते हैं। सर्च करना है Sumit Jain self study classes, ठीक है। साथ ही आपको जुड़ना है व्हाट्सएप पर nine zero nine eight six zero nine two nine one, ये व्हाट्सअप नंबर है, तो आप कोई भी डाउट पूछ सकते हैं, ठीक है। फेसबुक से जुड़ना है, फेसबुक से जुड़ने के लिए सुमित जैन सर्च करना है और ट्विटर से जुड़ने के लिए सुमित जैन, और आपको जुड़ना है टेलीग्राम ग्रुप से, सर्च करना है आई ए एस स्टडी ट्रैक, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों ये वीडियो। सभी लोग वीडियो को लाइक जरूर करेंगे और वीडियो को शेयर करना है फटाफट से। वन लाइनर ये प्रश्न है और रोज निरंतर आपकी शाम को साढ़े छः बजे इसी प्रकार से क्लास होती है एनवायरनमेंट की। आप सी टी टी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, रीट की कर रहे हैं, या फिर यूपीएससी या एमपी टेट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही उपयोगी है। तो जुड़े रहे, वीडियो को अंत तक देखें, ठीक है। आपका सबसे पहला आज का जो प्रश्न है दोस्तों, पृथ्वी पर पाया जाने वाला सबसे बड़ा स्थलीय जीव है। तो सबसे बड़ा स्थलीय जीव कौन सा है? जल्दी से आपको दिए जाते हैं मात्र पाँच सेकंड और आपको उत्तर कमेंट में लिखना है। पृथ्वी पर पाया जाने वाला सबसे बड़ा स्थलीय जीव कौन सा है? जल्दी से कमेंट में लिखें। तब आपका राइट जो आंसर हो जाएगा दोस्तों वो क्या हो जाएगा? वो हो जाएगा हाथी। पृथ्वी पर पाया जाने वाला सबसे बड़ा जो स्थलीय जीव है वो कौन सा है? हाथी है। नेक्स्ट जो आपका प्रश्न है, इंडियन रोलर के नाम से भी जाना जाता है, तो किसे जाना जाता है? ये आपका प्रश्न है, इंडियन रोलर के नाम से भी जाना जाता है, तो आपको उत्तर लिखना है। उत्तर हो जाएगा नीलकंठ। इंडियन रोलर के नाम से जाना जाता है दोस्तों नीलकंठ को, ठीक है। तो नीलकंठ आपका बिल्कुल यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला है कड़कनाथ। कड़कनाथ किसकी प्रसिद्ध प्रजाति है? कड़कनाथ किसकी प्रसिद्ध प्रजाति है? जल्दी से उत्तर आपको लिखना है। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? कड़कनाथ जो है ये किसकी प्रजाति है? ये है मुर्गा की प्रजाति, ठीक है। किसकी है? मुर्गा की प्रजाति है। अब अगला क्वेश्चन आपको बताना है दोस्तों, कड़कनाथ का संबंध किस राज्य से है? तो कड़कनाथ का संबंध, कड़कनाथ किसकी प्रजाति है आपने ऊपर पढ़ा, तो कड़कनाथ मुर्गा की प्रजाति है। अब एक कड़कनाथ का जो संबंध है वो किस राज्य से है ये हमें बताना है। तब आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? उत्तर आपका हो जाएगा मध्य प्रदेश। कड़कनाथ का जो संबंध है, कड़कनाथ मुर्गे का जो संबंध है वो किससे है? मध्य प्रदेश से है, ठीक है। मध्य प्रदेश आपका बिल्कुल यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, मोर कहाँ की मूल प्रजाति है? मोर आपको बताना है, जो राष्ट्रीय पक्षी हमारा मोर है, मोर जो मूल प्रजाति है ये कहाँ की है मोर की?
तब आपका राइट आंसर हो जाएगा दक्षिण एवं दक्षिण पूर्व एशिया। दक्षिण एवं दक्षिण पूर्व एशिया की मूल प्रजाति है मोर, ठीक है, ये चीज आपको याद रखनी है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, तोते का वैज्ञानिक नाम क्या है? तोता, आपने देखा होगा तोता, अब इसका वैज्ञानिक नाम बताना है, जल्दी से बताएँ। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तोते का वैज्ञानिक नाम बताना है और आपका बिल्कुल सही आंसर होगा क्या? सिराक्यूला कैमरी। सिराक्यूला कैमरी ये तोते का वैज्ञानिक नाम है, ठीक है, आपको याद रखना है। अगला है, सजीवों को पाँच जगतों में किसने विभाजित किया? तो उत्तर लिखें जल्दी से, सजीवों को पाँच जगतों में जो विभाजित करने वाले हैं वो कौन है? तो आपका राइट आंसर यहाँ पर क्या होगा? तब आपका बिल्कुल सही आंसर होगा दोस्तों आर एच व्हिटेकर। कौन है? आर एच व्हिटेकर। इन्होंने सजीवों को पाँच जगतों में विभाजित किया है। किसने? आर एच व्हिटेकर साहब ने। तो आपका बिल्कुल सही आंसर आर एच व्हिटेकर ही होगा। अगला है, पौधों में गैसों का आदान प्रदान कैसे होता है? आपने पौधे देखे होंगे, ठीक है, पौधे देखे होंगे, पौधे की पत्तियाँ देखी होंगी, पत्तियाँ हरे रंग की होती हैं। हरे रंग की क्यों होती हैं? क्लोरोफिल के कारण होती हैं। लेकिन पौधों में गैसों का जो आदान प्रदान होता है वो कैसे होता है, आपको बताना है। और आपका बिल्कुल सही आंसर क्या हो जाएगा? पत्तियों के द्वारा, ठीक है। पौधों में गैसों का जो आदान प्रदान होता है वो पत्तियों के द्वारा होता है। पत्तियों का हरा रंग क्यों होता है? तो क्लोरोफिल के कारण होता है, ठीक है, तो याद रखना है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, क्रिकेट इतिहास में प्रथम एक दिवसीय मैच कब और कहाँ खेला गया? आपके सिलेबस में खेल और कार्य है, तो क्रिकेट इतिहास में प्रथम एक दिवसीय जो मैच है वो कब और कहाँ पर खेला गया? प्रश्न क्रमांक नौ का उत्तर हमें यहाँ पर लिखना है। तब आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? क्रिकेट के कुछ दीवाने होंगे, क्रिकेट खेलते होंगे, और आपका बिल्कुल सही आंसर होगा पाँच जनवरी उन्नीस सौ इकहत्तर मेलबॉर्न, ठीक है, मेलबॉर्न में पाँच जनवरी उन्नीस सौ इकहत्तर आपका बिल्कुल सही आंसर होगा। हॉकी का जन्मदाता किस देश को कहा जाता है? प्रश्न क्रमांक है अपना दस। हॉकी का जन्मदाता आपको बताना है, तो कमेंट में लिखें। तब आपका राइट आंसर होगा इंग्लैंड। हॉकी का जन्मदाता किसे कहा जाता है? इंग्लैंड को, ठीक है। अगला देख लो, अखिल भारतीय फुटबॉल फेडरेशन की स्थापना कब हुई? अखिल भारतीय फुटबॉल फेडरेशन की स्थापना कब हुई? ये प्रश्न क्रमांक अपना ग्यारह है और ग्यारह का उत्तर आपको बताना है। तब आपका बिल्कुल सही आंसर होगा वर्ष उन्नीस सौ सैंतीस। अखिल भारतीय फुटबॉल फेडरेशन की जो स्थापना हुई वो कब हुई? उन्नीस सौ सैंतीस में, ठीक है। लॉन टेनिस की उत्पत्ति किस देश में हुई? लॉन टेनिस की उत्पत्ति किस देश में हुई? प्रश्न क्रमांक बारह का उत्तर हमें लिखना है, लॉन टेनिस की उत्पत्ति।
तब आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? लॉन टेनिस की उत्पत्ति हुई है तो इंग्लैंड में हुई है, ठीक है, लॉन टेनिस की उत्पत्ति। अगला क्वेश्चन है आपके सामने दोस्तों, अगला है भारत की सबसे छोटी स्थली स्थल सीमा है वो किस देश के साथ है? सबसे छोटी बताना है आपको, भारत की सबसे छोटी स्थलीय सीमा किस देश के साथ है? प्रश्न क्रमांक चौदह। तब आपका बिल्कुल सही आंसर होगा अफगानिस्तान, 106 किलोमीटर। कितनी है अफगानिस्तान के साथ? 106 किलोमीटर है, ठीक है, सबसे छोटी स्थलीय सीमा है। पोलो में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? पोलो में खिलाड़ियों की संख्या आपको बताना है कितनी होती है। प्रश्न क्रमांक पंद्रह। तो आपका राइट आंसर क्या होगा? आंसर हो जाएगा चार। पोलो जो खेल है इसमें खिलाड़ियों की जो संख्या होती है वो होती है चार, ठीक है, याद रखेंगे सभी लोग। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, भारत का पश्चिमी बिंदु कौन सा है? पश्चिमी बिंदु बताना है। प्रश्न क्रमांक सोलह, भारत का पश्चिमी जो बिंदु है वो कौन सा है? तो कौन सा है पश्चिमी बिंदु? सर क्रीक, सर क्रीक गुजरात, ये भारत का पश्चिमी बिंदु माना जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है, डूरंड कप किस खेल से संबंधित है? डूरंड कप बताना है आपको किस खेल से संबंधित है। तब आपका बिल्कुल सही आंसर होगा फुटबॉल। डूरंड कप किस खेल से संबंधित है? तो फुटबॉल से संबंधित है, ठीक है, याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, हिमा दास किस खेल से संबंधित हैं? प्रश्न क्रमांक है अपना अठारह, हिमा दास किस खेल से संबंधित है? आपको खिलाड़ियों के उपनाम भी पता होनी चाहिए, कौन सा खिलाड़ी किस खेल से संबंधित है वो भी पता होनी चाहिए। और आपका बिल्कुल सही आंसर होगा एथलेटिक्स। हिमा दास संबंधित हैं किस खेल से? एथलेटिक्स से संबंधित हैं। पक्षियों का महाद्वीप किस महाद्वीप को कहा जाता है? आपने महाद्वीप पढ़े हैं और महाद्वीपों में पक्षियों का महाद्वीप किस महाद्वीप को कहा जाता है? एक प्रश्न और पूछा जाता है कि श्वेत महाद्वीप किसे कहा जाता है? तो अंटार्कटिका महाद्वीप को कहा जाता है। लेकिन अगर बात करें कि पक्षियों का महाद्वीप किस महाद्वीप को कहा जाता है तो आपका उत्तर होगा दक्षिण अमेरिका। दक्षिण अमेरिका जो है उसे पक्षियों का महाद्वीप भी कहा जाता है, ठीक है। अगला है सेरीकल्चर संबंधित है, तो किससे संबंधित है सेरीकल्चर? प्रश्न क्रमांक बीस। तब आपका बिल्कुल सही आंसर होगा रेशम उत्पादन। किससे संबंधित है सेरीकल्चर? रेशम उत्पादन से संबंधित है, ठीक है। अगला है जैविक खेती अपनाने वाला भारत का प्रथम राज्य कौन सा है? जैविक खेती अपनाने वाला भारत का प्रथम राज्य आपको बताना है। तो प्रश्न क्रमांक 21 और 21 का बिल्कुल सही आंसर होगा सिक्किम। जैविक खेती अपनाने वाला भारत का जो प्रथम राज्य है वो राज्य है सिक्किम, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला जो अपना प्रश्न है, हरा सोना किसे कहा जाता है? हरा सोना बताना है आपको, किसे कहा जाता है, आपने पढ़ा होगा। प्रश्न क्रमांक 22, तब आपका बिल्कुल सही आंसर होगा हरा सोना कहा जाता है वन को, ठीक है, वनों को कहा जाता है हरा सोना, हरा सोना। साइलेंट वैली के चर्चित होने का कारण क्या है? प्रश्न है ट्वेंटी थ्री, और साइलेंट वैली के चर्चित होने का कारण आपको बताना है। तो क्या कारण है? साइलेंट वैली या फिर शांत घाटी जो कि केरल में स्थित है और इसके प्रसिद्ध होने के कारण है, चर्चित होने का कारण क्या है? जैव विविधता। जैव विविधता का हॉट स्पॉट क्षेत्र है साइलेंट वैली, इसलिए ये क्या है जो है चर्चित है। ट्वेंटी थ्री, ठीक है। घाना पक्षी विहार किस राज्य में स्थित है? प्रश्न क्रमांक ट्वेंटी फोर, घाना पक्षी विहार किस राज्य में स्थित है? पूछा गया है प्रश्न और आपका बिल्कुल सही आंसर क्या हो जाएगा? राजस्थान। कहां पर है? राजस्थान में है, ठीक है। घाना पक्षी विहार है राजस्थान। अगला क्वेश्चन है, एन वाई रोनेर शब्द किस भाषा से लिया गया है? एन वाई रोनेर जो शब्द है वो किस भाषा से लिया गया? ट्वेंटी फोर का, ट्वेंटी फाइव का आंसर बताना है और आपका बिल्कुल सही आंसर होगा एन वाई रोनेर शब्द लिया गया है फ्रेंच भाषा से। किस भाषा से? फ्रेंच भाषा से लिया गया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला जो अपना प्रश्न है वो है स्कर्वी नामक बीमारी किस विटामिन की कमी से होती है? स्कर्वी नामक बीमारी किस विटामिन की कमी से होती है? तो आप सभी को पता है कि विटामिन सी की कमी से जो रोग हो जाता है वो स्कर्वी नामक रोग हो जाता है, स्कर्वी नामक बीमारी हो जाती है, ठीक है। तो विटामिन सी का जो प्रचुर स्रोत माना जाता है वो आंवला माना जाता है, ठीक है। तो ये भी याद रखना है। लेटा हुआ ग्रह किसे कहा जाता है? प्रश्न क्रमांक ट्वेंटी सेवन, लेटा हुआ ग्रह किसे कहा जाता है? पूछा गया है क्वेश्चन कई एग्जाम में, तो आपका यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर होगा यूरेनस। यूरेनस यानी कि अरुण, अरुण को कहा जाता है लेटा हुआ ग्रह, ग्रह, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, वर्षा एवं आर्द्र पर्णपाती वन संस्थान कहाँ स्थित है? वर्षा एवं आर्द्र पर्णपाती वन संस्थान कहाँ पर स्थित है? ट्वेंटी एट का आंसर। तो वर्षा एवं आर्द्र पर्णपाती वन संस्थान जो स्थित है वो कहाँ पर है? जोरहट, जोरहट में स्थित है, ठीक है। अगला है, हरित उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है? प्रश्न क्रमांक ट्वेंटी नाइन, हरित उपभोक्ता दिवस, हरित उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है? तो आपका बिल्कुल सही आंसर होगा अट्ठाईस सितंबर। अट्ठाईस सितंबर को मनाया जाता है हरित उपभोक्ता दिवस। याद रखना है। प्रायद्वीपीय पठार का आकार कैसा है? प्रायद्वीपीय पठार का आकार बताना है। प्रश्न क्रमांक तीस का उत्तर, उत्तर क्या हो जाएगा आपका? प्रायद्वीपीय पठार का जो आकार होता है वो होता है त्रिभुजाकार। कैसा? त्रिभुजाकार होता है, ठीक है, प्रायद्वीपीय पठार का आकार। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला है, विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? विश्व जनसंख्या दिवस बताना है। प्रश्न क्रमांक थर्टी वन, कब मनाया जाता है विश्व जनसंख्या दिवस?
तब आपका बिल्कुल सही आंसर होगा 11 जुलाई। सभी ने बिल्कुल सही बताया है, विश्व जनसंख्या दिवस मनाया जाता है 11 जुलाई को। ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस कब मनाया जाता है? प्रश्न क्रमांक 32, अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस। तो आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा 29 जुलाई को। अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस जो मनाया जाता है वो मनाया जाता है 29 जुलाई को। ठीक है, 29 जुलाई। अगला देख लेते हैं, बी आर अंबेडकर का संविधान सभा में निर्वाचन कहाँ से हुआ था? बी आर अंबेडकर साहब संविधान के जनक कहे जाते हैं और इनका संविधान सभा में जो निर्वाचन हुआ था वो कहाँ से हुआ था? प्रश्न क्रमांक 33 का आंसर। तो आपका बिल्कुल सही आंसर होगा मुंबई प्रेसिडेंसी। कहाँ से हुआ था? मुंबई प्रेसिडेंसी से हुआ था। किसका? बी आर अंबेडकर, संविधान के जनक। आपदा प्रबंधन प्रशिक्षण संस्थान कहाँ स्थित है? आपदा प्रबंधन प्रशिक्षण संस्थान कहाँ पर स्थित है? प्रश्न क्रमांक 34। तब आपका बिल्कुल सही आंसर होगा कहाँ पर है? महाराष्ट्र लातूर में। आपदा प्रबंधन प्रशिक्षण संस्थान है महाराष्ट्र लातूर। ठीक है, पशु जो रात में जगते हैं वस्तुओं को किस रंग में देखते हैं? आपने देखे होंगे निशाचर जिन्हें कहा जाता है, पशु जो रात में जगते हैं उन्हें वस्तुओं का जो रंग दिखाई देता है वो किस रूप में वे देखते हैं, किस रंग में देखते हैं? तो आपका बिल्कुल सही आंसर होगा ब्लैक एंड व्हाइट। किस रूप में देखते हैं? ब्लैक एंड व्हाइट में। ठीक है, अगला है दोस्तों, अगला जो आपका प्रश्न है वो है वाहनों के लिए साफ सुथरा ईंधन कौन सा है? वाहनों के लिए साफ सुथरा ईंधन बताना है जिससे प्रदूषण नहीं होता है, वो ईंधन कौन सा है, जिसे साफ सुथरा ईंधन भी कहा जाता है। तो वो ईंधन है दोस्तों कौन सा? सीएनजी। सीएनजी जो है ये साफ सुथरा ईंधन है वाहनों के लिए। अगला प्रश्न है कथकली किस राज्य का नृत्य है? कथकली बताना है। एक और नृत्य है कथक। ठीक है, ये कथक है तो कथक कहाँ का है? उत्तर प्रदेश का। लेकिन कथकली की बात करें तो ये कथकली कहाँ का है? ये है केरल। ठीक है, तो याद रखना है आपको। अगला देख लेते हैं, पानी पंचायत आंदोलन किसने शुरू किया था? पानी पंचायत आंदोलन बताना है ये किसने शुरू किया था। प्रश्न क्रमांक 38 का आंसर। पानी पंचायत आंदोलन किसने शुरू किया? और आपका बिल्कुल सही आंसर होगा विलासराव सालुखे। विलासराव सालुखे, ठीक है, इन्होंने पानी पंचायत आंदोलन शुरू किया था। अगला है प्रोजेक्ट रेड पांडा की शुरुआत कब हुई? प्रोजेक्ट रेड पांडा की शुरुआत कब हुई? प्रश्न क्रमांक 39।
तो उत्तर क्या हो जाएगा? प्रोजेक्ट रेड पांडा की जो शुरुआत हुई वो शुरुआत हुई उन्नीस सौ छियानवे में। ठीक है, कब हुई? उन्नीस सौ छियानवे। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान प्रश्न क्रमांक चालीस कहाँ पर स्थित है सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान? और ये स्थित है राजस्थान में। कहाँ पर? राजस्थान। सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान स्थित है राजस्थान। अगला क्वेश्चन है, बाँध नहीं चाहिए, बाँध पहाड़ का विनाश है, यह कथन किसका है? बाँध नहीं चाहिए, बाँध पहाड़ का विनाश है, यह कथन किसका है? इकतालीस का उत्तर। तो आपका बिल्कुल सही आंसर होगा, एक कथन है सुंदरलाल बहुगुणा। किसका है? सुंदरलाल बहुगुणा का। याद रखना है, लास्ट में बताना भी है कितने क्वेश्चन आपने सही किए हैं, कितने क्वेश्चन कमेंट में बताए हैं। राष्ट्रीय जैव विविधता प्राधिकरण का मुख्यालय कहाँ स्थित है? राष्ट्रीय जैव विविधता प्राधिकरण का मुख्यालय आपको बताना है, प्रश्न क्रमांक 42। तब आपका राइट आंसर होगा कहाँ पर है? चेन्नई। राष्ट्रीय जैव विविधता प्राधिकरण का जो मुख्यालय है वो चेन्नई में स्थित है। ठीक है, अगला क्वेश्चन, सर्वप्रथम हॉटस्पॉट शब्द का प्रयोग किसने किया था? प्रश्न क्रमांक 43, सर्वप्रथम हॉटस्पॉट शब्द का प्रयोग किसने किया था? आपने देखा होगा जैव विविधता के हॉटस्पॉट क्षेत्र हैं और हॉटस्पॉट शब्द का जो प्रयोग किया था सर्वप्रथम, प्रश्न क्रमांक 43 में आपका उत्तर हो जाएगा किसने? नॉर्मन मायर्स ने। ठीक है, हॉटस्पॉट शब्द का इन्होंने प्रथम प्रयोग किया था, तो याद रख लेना है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, पंपास घास का मैदान कहाँ स्थित है? पंपास, पंपास घास का मैदान बताना है आपको। तो आपका प्रश्न क्रमांक चवालीस है और आपका बिल्कुल सही आंसर क्या होगा? पंपास घास का मैदान जो स्थित है वो स्थित है अर्जेंटीना। ठीक है, अर्जेंटीना में है। भारतीय पारिस्थितिकी के जनक कौन है? भारतीय पारिस्थितिकी के जनक आपको बताना है। 45 का उत्तर, कौन है भारतीय पारिस्थितिकी के जनक? तब आपका बिल्कुल सही आंसर क्या होगा? प्रोफेसर रामदेव मिश्रा। भारतीय पारिस्थितिकी के जनक इन्हें माना जाता है रामदेव मिश्रा साहब को। अगला क्वेश्चन है, गहन पारिस्थितिकी के जनक कौन है? गहन पारिस्थितिकी के जनक बताना है। 46 का आंसर आपका बिल्कुल सही आंसर क्या होगा? जल्दी से कमेंट में लिखें, गहन पारिस्थितिकी के जनक बताना है कौन है? तो आपका बिल्कुल सही आंसर होगा अर्नीस नीस। कौन है? अर्नीस नीस एक गहन पारिस्थितिकी के जनक हैं। और अगला क्वेश्चन है, नदी, तालाब, झील, घास का मैदान, वन किस प्रकार के पारिस्थितिक तंत्र के उदाहरण हैं? नदी, तालाब, झील, घास का मैदान, वन किस प्रकार के पारिस्थितिक तंत्र के उदाहरण माने जाते हैं? 47 का आंसर। और राइट आंसर आपका होगा प्राकृतिक। किस प्रकार के माने जाते हैं? प्राकृतिक। ठीक है, अगला क्वेश्चन, पारिस्थितिक तंत्र के मित्र कहलाते हैं तो कौन कहलाते हैं? पारिस्थितिक तंत्र के मित्र, आपने पढ़ा होगा किसान के मित्र केंचुआ कहलाते हैं, लेकिन पारिस्थितिक तंत्र के जो मित्र कहलाते हैं वो नीम, पीपल, बरगद और तुलसी, ये कहलाते हैं पारिस्थितिक तंत्र के मित्र। ठीक है, तो याद रख लेना है केंद्रीय पक्षी शोध संस्थान स्थित है। तो केंद्रीय पक्षी शोध संस्थान स्थित है तो कहां पर स्थित है? 49 का उत्तर बताना है। पक्षी शोध संस्थान, तब आपका राइट आंसर हो जाएगा इज्जत नगर बरेली। ठीक है, पक्षी शोध संस्थान इज्जत नगर बरेली में है। अगला है दोस्तों, गेंडा स्टेट के नाम से जाना जाता है। तो प्रश्न क्रमांक 50 का उत्तर आपका क्या होगा? गेंडा स्टेट के नाम से जाना जाता है, तो किस स्टेट को, किस राज्य को जाना जाता है? प्रश्न क्रमांक 50 और अंतिम आपका प्रश्न है और आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा असम। असम को गेंडा स्टेट के नाम से जाना जाता है। ठीक है, सभी लोग वीडियो को लाइक जरूर करेंगे, वीडियो को शेयर भी करना है और जल्दी से आपको बताना है कि आपने कितने प्रश्न अटेंड किए हैं, कितने प्रश्न आपने तैयार किए हैं, कितने प्रश्न आपसे बने हैं। ठीक है, self study classes with Sumit Jain YouTube channel पर बहुत सारे वीडियो हैं, पर्यावरण के वन लाइनर प्रश्न की अलग प्लेलिस्ट बनी है, बहुविकल्पीय प्रश्नों की अलग प्लेलिस्ट बनी है, बाल विकास की अलग है। व्हाट्सअप नंबर ये दिया है तो कोई भी डाउट लगता है तो व्हाट्सअप से जुड़ सकते हैं, इंस्टाग्राम से Sumit Jain self study classes search करना है और फेसबुक पे सर्च करना है सुमित जैन। ठीक है, ट्विटर से जुड़ सकते हैं सुमित जैन सर्च करके और I A S study track आपको सर्च करना है और ट्विटर जो अपना टेलीग्राम ग्रुप है उससे जुड़ जाना है। ठीक है, वीडियो को सभी लोग लाइक जरूर करेंगे, वीडियो को शेयर करेंगे, कमेंट में जल्दी से बताएं कितने कितने नंबर आप लोग लाए हैं, क्योंकि ये बिना ऑप्शन वाले प्रश्न हैं और बिना ऑप्शन में जब आपके अच्छे नंबर आते हैं तो निश्चित ही आपकी तैयारी बहुत बढ़िया हो रही होती है, आप तैयारी की ओर, अच्छी तैयारी की ओर जा रहे होते हैं। ठीक है, तो वीडियो को लाइक करके शेयर करें दोस्तों। आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। जय हिंद।